Good morning dear students, कैसे हैं आप लोग? मैं विक्रम, आपका accountancy teacher from VVN sir commerce classes, स्वागत करता हूं आज की क्लास में। और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ADMISSION OF A PARTNER। इस चैप्टर के हम लोग 100 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे नियर अबाउट 4 क्लासेस के दौरान, और 4 क्लासेस पर हम लोग लगाएंगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे ADMISSION OF A PARTNER के कुछ basic question, theory based question, क्योंकि जो आप देखेंगे एग्जामिनेशन जो है इस बार हमारा जो आएगा उसमें बहुत सारे क्वेश्चन थ्योरी के भी आने वाले हैं, और थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है हमारे किसी भी चैप्टर का। अगर आपको थ्योरी आती है तो आप प्रैक्टिकल्स भी इजीली कर पाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, in the absence of partnership deed a new partner can be admitted only with. देखिए ये क्वेश्चन हमने चैप्टर नंबर फर्स्ट में फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप फर्म में भी देखा था कि किसी भी नए पार्टनर का ADMISSION in the absence of partnership deed हम कैसे करते हैं, with the consent of all existing partner. तो इसका ऑप्शन बी क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, when a new partner is admitted the balance of general reserve appearing in balance sheet at the time of admission is credited to. आपको पता होगा, और हमने पीछे जो चैप्टर किया था change in profit sharing ratio, उसमें भी हमने बात की थी कि जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स होते हैं, लॉसेज होते हैं या रिजर्व्स होते हैं, वो सारे के सारे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में क्रेडिट कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा, करेक्ट आंसर होगा, वो क्या होगा, credited to partners, old partners account only, either in capital और इन करंट अकाउंट। इनके अकाउंट में क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, generally sacrifice ratio is use to distribute blank in case of ADMISSION OF A new partner. जब भी हम बात करेंगे सैक्रिफाइसिंग रेशो की, तो इसका मतलब क्या होता है, जो पार्टनर्स का ओल्ड रेशो होता है उसमें से उनका न्यू रेशो हमने क्या कर दिया है, माइनस। क्योंकि जब एक नया पार्टनर एडमिशन लेता है तो उस वक्त उसको जितना भी हिस्सा ओल्ड पार्टनर अपने प्रॉफिट में से देते हैं ताकि वो नया पार्टनर हमारे यहाँ एडमिशन ले सके, तो उस रेशो को हम क्या बोलते हैं, सैक्रिफाइसिंग रेशो। और जनरली सैक्रिफाइसिंग रेशो का यूटिलाइजेशन हम लोग एडमिशन के केस में किस केस में करते हैं, गुडविल को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो इसका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी ऑप्शन है general reserve, profit shown by profit and loss appropriation account, profit shown by revaluation account, ये सब ओल्ड पार्टनर का शेयर होता है और इसको ओल्ड रेशो में बांटा जाता है। तो इस पर सैक्रिफाइस रेशो हमारा काम नहीं करता। हाँ, यदि चैप्टर में ये लिखा गया है या इस टॉपिक में ये बता दे आपको या क्वेश्चन में क्लियर कर दे कि partners do not want to distribute accumulated profit losses और रिजर्व्स, Then also we can utilize the sacrificing ratio in this chapter. Otherwise इस चैप्टर में हम लोग केवल सेक्रीफाइस रेशियो का यूटिलाइजेशन किसमें करते हैं, जो गुडविल होती है फर्म की उसमें नए पार्टनर का जो शेयर होता है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, which of the following statement is incorrect. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, आपको बतानी है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो ऑप्शन है सबसे पहला debit the gainer and credit the sacrificing partner. देखिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है, ये इनकरेक्ट नहीं है। जब भी गेन सेक्रीफाइस रेशियो निकाला जाता है तो गेन डेबिट होता है, सेक्रीफाइस क्रेडिट होता है in the case of profits, right. It is not necessary for a new partner to bring premium for goodwill in cash, जरूरी नहीं है, वो उधार में भी ला सकता है, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। चलिए both new partner and gainer partner will compensate the sacrificing partner, बिल्कुल ये बात भी, क्योंकि नया पार्टनर भी गेन करता है और जो गेनर पार्टनर है वो भी गेन करता है, तो वो किसको किसको कंपनसेट करेंगे, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। It is not necessary to value the goodwill when a new partner is admitted. This is the wrong statement. जब भी एक नया पार्टनर आएगा तो पार्टनरशिप फर्म रिकॉन्स्टिट्यूट होती है और उस कंडीशन में वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करना जरूरी होता है। तो ये क्या है, हमारी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Option D will be the correct answer for this one. चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है, if at the time of ADMISSION some balance of profit and loss account appears in the books it will be transfer to. देखिए मैंने आपको बताया था यदि ADMISSION के टाइम पर आपके पास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बैलेंसेज अवेलेबल हैं, जनरल रिजर्व के बैलेंसेज अवेलेबल हैं, तो उसका करते क्या है, they are to be transfer to partner capital account. किसमें ट्रांसफर कर देते हैं, पार्टनर कैपिटल अकाउंट में, वो भी ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कैपिटल और current account of old partners only. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, at the time of ADMISSION of a new partner in the firm the new partner compensate the old partners for their losses of share in super profits of the firm for which he brings an additional amount which is known as। कहता है जब ADMISSION of a new partner होता है तो जो नया पार्टनर कंपनसेट करता है ओल्ड पार्टनर्स को for their losses of share in the super profits, यानी जो फर्म में प्रॉफिट होते हैं उनके लॉसेज के बदले में जो भी कंपनसेशन देता है न्यू पार्टनर ओल्ड पार्टनर्स को, तो उसे हम क्या कहते हैं, उस एडिशनल अमाउंट को क्या कहते हैं, that is to be known as premium for goodwill. क्या कहलाती है वो, प्रीमियम फॉर गुडविल। तो option B will be the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन्थ क्या कहता है ये देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है हमारा, For which of the following situations the old profit sharing ratio of partner is used at the time of admission of a new partner. इनमें से वो कौन सी सिचुएशन है जिसमें हम ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो है वो यूज करते हैं ADMISSION OF A PARTNER के केस में। तो पहला पॉइंट है हमारे पास, when new partner brings only a part of his share of goodwill. देखिए जब भी एक नया पार्टनर गुडविल का हिस्सा लेकर आता है तो वो हमेशा एक सैक्रिफाइसिंग रेशियो में एडजस्ट होकर चलता है, तो ये तो हमारा ऑप्शन नहीं हुआ। सेकंड है when new partner is not able to bring his share of goodwill, ये भी हम सैक्रिफाइसिंग रेशियो में एडजस्ट करते हैं। नेक्स्ट है when at time of admission goodwill already appears in the book, जब पहले से ही पुरानी गुडविल दिखा रखी हो तो उसको हम ओल्ड रेशियो में क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। When new partner brings his share of goodwill in cash, ये भी सैक्रिफाइसिंग रेशियो में पड़ती है, तो option C will be the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 9 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 9 से पहले क्वेश्चन नंबर 8 भी है, चलिए देखते हैं। Premium brought by new partner will be shared by existing partner in, premium जो नया पार्टनर लेकर आएगा for the goodwill amount that is to be, uh, shared by the existing partner in the sacrificing ratio. किस रेशियो में? सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 है, if partners capital are fixed premium for goodwill will be, अगर पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स है तो प्रीमियम फॉर गुडविल को हम कहाँ करते हैं, करंट अकाउंट में ले जाते हैं, राइट। सैक्रिफाइसिंग रेशियो में क्रेडिट करते हैं पार्टनर्स के करंट अकाउंट के दौरान, ठीक है। तो credit to sacrificing partner current account, option B जो है हमारा क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 10 है by contributing capital new partner will get the right in, अगर कोई नया पार्टनर कैपिटल लगाता है तो उसको क्या अधिकार मिल जाता है, तो उसको अधिकार बेसिकली किसमें मिल जाता है, एसेट्स में मिल जाता है, राइट। सारी एसेट्स में उसको क्या मिल जाता है, राइट मिल जाता है जब एक नया पार्टनर कैपिटल लेकर आता है। नेक्स्ट है question number 11, by paying premium for goodwill a new partner will get the right to, एक जो नया पार्टनर होता है वो जब गुडविल की अमाउंट पेड करता है तो उसको किसमें अधिकार बेसिकली मिल जाता है, तो फ्यूचर प्रॉफिट्स में भी उसको अधिकार मिल जाता है, शेयर फ्यूचर प्रॉफिट्स ऑल्सो, ठीक है। पुराने गुडविल में क्या उसको अधिकार मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तो ओल्ड पार्टनर का हार्डवर्क है ना। शेयर रिजर्व्स में नहीं, क्योंकि वो भी ओल्ड पार्टनर ने अपनी मेहनत से कमाया है। एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में नहीं, क्योंकि वो भी ओल्ड पार्टनर ने अपनी मेहनत से कमाया है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कहता है ये देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है employees provident fund is not distributed among the partner because it is a, क्या है ये, एक कंपलसरी लायबिलिटी है हमारी। कैसी लायबिलिटी होती है, एक compulsory liability, it is to be known as statutory liability. ये लायबिलिटी है, प्रॉफिट नहीं है, कोई फंड नहीं है। हाँ, ये एक फंड की फॉर्मेट में जो एम्प्लॉइज को रिटायरमेंट के वक्त दिया जाने वाला पैसा होता है उसे बोलते हैं, और ये उनकी सैलरी से कटता है, इसलिए ये एक लायबिलिटी का रूप ले लेती है और इसको हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं। इसके बढ़ने या घटने से जो प्रॉफिट होगा That will be to be distributed among the partner through the revaluation account. Otherwise it is not to be distributed among the partner, क्योंकि ये एक लायबिलिटी है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। Question number 13, which of the following is not distributed among the partner? General reserve बांटा जाता है, कंटीजेंसी रिजर्व बांटा जाता है, रिटेन अर्निंग्स बांटा जाता है, working for workers profit sharing fund. ठीक है, वर्कर्स प्रॉफिट शेयरिंग फंड क्या होता है? It is a type of liability, जो क्योंकि ये वर्कर्स के लिए बनाया गया ना, it is to be known as workman compensation fund also, तो इसको हम क्या कहते हैं, पार्टनर्स में नहीं बांटते। तो option D will be the correct answer. Question number 14 क्या है? Revaluation account is also known as, revaluation account को हम किस नाम से बुलाते हैं? Profit and loss adjustment account. क्या कहते हैं? Profit and loss adjustment account. तो इसका ऑप्शन ए जो है वो क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहता है? Preliminary expenses, advertisement suspense, deferred revenue expenditure will be, ये सारे के सारे हमारे क्या हैं? लॉस है। और इन लॉस को क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। किसमें? पार्टनर्स के, या तो कैपिटल अकाउंट में या करंट अकाउंट में, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में या करंट अकाउंट में। तो debited to old partners capital और करंट अकाउंट, इसका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है? क्वेश्चन नंबर 16 है मैच द फॉलोइंग, और मैच द फॉलोइंग में हमें क्या दिया गया है? न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। अब न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कैसे निकलता है? देखिए ओल्ड रेशियो में, अब सबसे पहले तो समझिए आप कि हमारे पास ओल्ड रेशियो होता है, हमारे पास न्यू रेशियो होता है, इससे हम क्या निकालते हैं? सेक्रीफाइस रेशियो। तो यहाँ पर न्यू रेशियो कैसे निकल सकता है हमारा? New ratio will be equal to old ratio minus sacrifice ratio, क्योंकि हमारा चैप्टर कौन सा है? एडमिशन का ना। तो एडमिशन के केस में क्या होगा? ओल्ड रेशियो ज़्यादा होगा न्यू रेशियो के कंपैरेटिवली, इसलिए सेक्रीफाइस रेशियो का फॉर्मूला लगाएंगे और उसके अकॉर्डिंगली न्यू रेशियो क्या होगा? ओल्ड रेशियो माइनस सेक्रीफाइस। तो old ratio minus sacrifice, option D will be the correct answer. तो फर्स्ट का डी देखिए कहाँ कहाँ है, सभी में है। चलिए सेकंड देखते हैं, ओल्ड रेशियो। अब ओल्ड रेशियो क्या होगा? ओल्ड रेशियो होगा new ratio plus sacrifice, new ratio plus sacrifice. तो ये आ जाएगा ऑप्शन ए सेकंड का। चलिए सेकंड का ए ऑप्शन ए इसमें है और इसमें है, तो इसलिए बी और सी को हम काट देते हैं। चलिए सेक्रीफाइस क्या होगा? Old ratio minus new ratio, old ratio minus new ratio. तो ये आ गया हमारा बी। थर्ड का भी देख लीजिए कहाँ है, इसमें तो नहीं है, इसमें है, तो इसको भी काट दीजिए, बाकी बचा एक, वो अपने आप में ऑटोमेटिकली आंसर चला जाएगा सी ऑप्शन पर। तो option D will be the correct answer for this one. Option D क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है आपका मैच द फॉलोइंग, और क्वेश्चन में दिया गया old ratio, sacrifice partner, old partners, new partner, और इधर दिया गया है premium for goodwill, profit for new reconstituted firm, introducing capital और रिवैल्यूएशन प्रॉफिट। क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग का, तो सबसे पहले देखिए या तो आपको ये चार एलिमेंट इनके साथ मैच करने हैं या फिर ऑप्शन से उठा लीजिए। ऑप्शन में मुझे डी कॉमन लग रहा है सभी में, तो मैं क्यों ना फर्स्ट को डी से मिला दूं, ठीक है, एक काम तो हल्का हुआ। दूसरा देखिए सेकंड का ए, सेकंड का ए, सेकंड का बी, सेकंड का बी, तो सेकंड का ए से मैचअप करिए, sacrificing partner, premium for goodwill, और सेकंड का बी से मैचअप करिए, profit for newly constituted firm. अब profit for newly constituted firm तो ऑल पार्टनर्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, सभी पार्टनर्स, ठीक है, तो ये तो हो जाएगा थर्ड का बी, तो सेकंड का क्या बचा ए, देख लीजिए सेकंड का ए, थर्ड का बी, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा हमारा इसमें करेक्ट आंसर, जो लास्ट वाला बचेगा वो नहीं कैपिटल लगाएगा। चलिए ये भी बड़ा इजी तरीका है, मतलब आपको आंसर आइडेंटिफाइड करना है लेकिन कंसेप्ट भी पता होना चाहिए। अगर कंसेप्ट नहीं पता होगा तो आंसर कैसे आइडेंटिफाइड करोगे, ठीक है। तो ऑप्शंस को देखकर भी आप आंसर क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाइड कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पर चलते हैं। यहाँ से हमारे कुछ question old share, new share और सेक्रीफाइस शेयर पर या गेन शेयर पर दिए गए, जो कि प्रैक्टिकल पोर्शन रहेगा, ठीक है। कैसे हम ओल्ड शेयर से न्यू शेयर से सेक्रीफाइस या गेन निकालते हैं, या कैसे न्यू रेशो निकालना है, या कैसे सेक्रीफाइस रेशो निकालना है, इस तरीके के क्वेश्चन हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान से समझेंगे तो टॉपिक बड़ा ईजी है और आसानी से क्लियर भी हो जाएगा। इसके पाँच से छः केसेस बनते हैं, तो जितने भी क्वेश्चन हम आज कर पाएंगे मैक्सिमम देखने की कोशिश करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 है, एम और एन पार्टनर है, पाँच तीन में लाभानी बांटते हुए क्या को एडमिट किया ट्वेंटी परसेंट शेयर के लिए, फ्यूचर प्रॉफिट ऑफ द जो है ना फर्म बताइए क्या है। अब देखिए ट्वेंटी परसेंट शेयर का मतलब होता है बीस बटा सौ यानी कि एक बटा पाँच, एक बटे पाँच हिस्से के लिए इसको शामिल किया, इनका रेशियो है फाइव इज टू थ्री। तो हमें न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना है, तो इसको निकालने के दो तरीके हैं, आप जैसे मर्जी निकाल लीजिए, जैसे भी आपको उचित लगे। एक तो हम इसको लेट मेथड से करते हैं, किससे करते हैं, लेट मेथड से करते हैं। तो लेट मेथड में हम क्या करते हैं, let total profit of the firm one, of the firm का मतलब है P plus Q plus R, sorry M N, M N है ना, तो M plus N plus Q, इनका कुल प्रॉफिट कितना है एक, इसमें से क्यू को कितना दे दिया हमने एक बटा पाँच, तो रिमेनिंग प्रॉफिट कितना बचा one minus one by fifth that is equal to four by fifth. अब ये चार बटे पाँच हिस्से का प्रॉफिट ये दोनों पाँच तीन में बांटेंगे, क्योंकि कहीं लिखा नहीं है कि इनका फ्यूचर प्रॉफिट कितना है, ठीक है, फ्यूचर प्रॉफिट कितना है, तो हम यहाँ लिख देंगे एम का new share that is four by fifth में फाइव बाई एट शेयर, और एन का new share that is four by fifth में थ्री बाई एट शेयर, तो ये आ जाएगा बीस बटा चालीस बारह बटा चालीस, और इसका हिस्सा तो एक बटे पाँच है ही, तो आठ बटे आठ कर दीजिए इसको, आठ बटा चालीस। तो हमारे पास रेशो कितना आ गया, बीस बारह आठ। इसको काट सकते हैं, काट सकते हैं, दस छः चार, और भी काट सकते हैं, और भी काट सकते हैं, पाँच तीन दो। तो five is to three is to two, option D में दिया है, option D will be the correct answer. इसका ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पता लगा कैसे हमने न्यू रेशो निकाला। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, एक्स वाई पार्टनर है, तीन दो में लावानी बांटते हैं, जेड को एडमिट किया, वन थर्ड शेयर जो न्यू पार्टनर है उसको एक बटा तीन हिस्सा देंगे फ्यूचर प्रॉफिट्स में। तो न्यू रेशो बताइए, this is the same question, जैसे हमने ये क्वेश्चन किया था वैसे ही करेंगे इसको भी। होप सो इसको आप कैलकुलेट कर लें। चलिए आपके लिए छोड़ देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 20 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है आपके पास, पी के जे के, कौन कौन है, पी के और जे के पार्टनर, और B K is admitted for one fourth share, B K को एक बटे चार हिस्से के लिए शामिल किया। What is the ratio in which P K and J K will sacrifice their share of profit in the favour of B K? आपको बताना है कि वो किस रेशो में सेक्रीफाइस करेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक छोटी सी बात आप नोट करेंगे, अगर आपको ओल्ड पार्टनर का प्रॉफिट शेयरिंग रेशो नहीं दिया तो सबसे पहले तो आप ये मानिए कि उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या होगा, इक्वल होगा, वन is to one, दो है तो वन is to one, तीन है तो one is to one is to one, यानी इक्वल होगा। दूसरी बात, अगर ये नहीं बताया गया कि नया पार्टनर पुराने पार्टनर से अपना हिस्सा किस रेशो में लेता है, तो उनका ओल्ड रेशो ही क्या बन जाता है, सेक्रीफाइस बन जाता है। उनका ओल्ड रेशो क्या बन जाता है, सेक्रीफाइस बन जाता है। तो यहाँ पर हम अगर देखें तो हमसे पूछा गया है कि पीके और जेके किस रेशो में सेक्रीफाइस करेंगे बीके को। जब कुछ भी नहीं बताया गया कि भाई बीके किस रेशो में लेता है अपना हिस्सा, तो हम यही कहेंगे ना अपने ओल्ड रेशो में सेक्रीफाइस करेंगे। अब उनका ओल्ड रेशो कितना है, यहाँ दिया नहीं है तो वन is to one, तो हमारे पास ऑप्शन बी में दिया है one is to one, capital ratio में तो करेंगे नहीं, ना इसमें करेंगे ना इसमें करेंगे, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा हमारा correct answer, one is to one ratio में। क्लियर है, बोलिए। चलिए क्वेश्चन नंबर, अ, जो है नेक्स्ट हमारे पास वो क्या है, 21। क्वेश्चन नंबर 21 में क्या कहा गया है, A B are partner in the firm sharing profit and loss in the ratio five is to three, C को एडमिट किया है for one one seven share, new ratio दिया है four is to two is to one, sacrifice ratio निकालिए। अब यहाँ पर हमें क्या क्या दे दिया, ओल्ड रेशो दे दिया, और क्या दे दिया, न्यू रेशो दे दिया। तो सेक्रीफाइस का क्या फॉर्मूला बन जाएगा, ओल्ड माइनस में न्यू, तो ओल्ड माइनस में न्यू सेक्रीफाइस का फॉर्मूला बन जाएगा। तो आप घटा कर देख लीजिए, दो ही तो पार्टनर सेक्रीफाइस करेंगे, ए और बी। तो ए का सेक्रीफाइस क्या बनेगा, पाँच बटा आठ ओल्ड है और चार बटा सात न्यू है, तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा? 56, 35 माइनस में 32 that is equal to three by fifty six. तो थ्री कहाँ कहाँ है? एक तो इसमें है और एक इसमें है, तो ऑप्शन ए काट दीजिए, ऑप्शन डी काट दीजिए, बी और सी में से आपका एक आंसर होने वाला है। अब बी और सी में एक आंसर होने वाला है तो जरा चेक कर लीजिए दूसरा क्या बनता है। दूसरा है तीन बटे आठ माइनस में दो बटा सात, तो fifty six LCM, twenty one minus में सिक्सटीन, तो ग्यारह में से छः गए पाँच बटा छप्पन, तो तीन अनुपात पाँच। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 में क्या लिखा है? R and T are partners in a firm sharing profit and loss in the ratio three is to two. M joins the firm. M ने क्या किया? फर्म को ज्वाइन किया है। Are surrenders one fourth of his share and one fifth T surrender one fifth of his share in favour of M. यहां पर क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन में एम को ज्वाइन किया है, कितने हिस्से के लिए पता ही नहीं, उसका न्यू रेशियो हमें पता ही नहीं है, लेकिन ये बताया गया है कि एम को आर जो है वन फोर्थ देगा अपने हिस्से का, तो आर का शेयर कितना है? थ्री बाय फिफ्थ, तो इसका मतलब थ्री बाय ट्वेंटी शेयर वो किससे लेगा? आर से। अब आगे चलते हैं, और जो टी है वो कितना हिस्सा दे रहा है? वन फिफ्थ, किसका? अपने शेयर का, that is two by fifth, यानी टू बाय ट्वेंटी फाइव। ये दो बटा पच्चीस हिस्सा देगा किसका? अपने शेयर का। तो हमें ये तो पता लग ही गया ना कि आर जो है नया पार्टनर, सॉरी एम जो है नया पार्टनर, वो अपना हिस्सा किससे कितना ले रहा है। स्पष्ट है, क्लियर है? हाँ जी क्लियर है। क्या क्या ले रहा है? तीन बटा बीस तो ले रहा है आर से और दो बटा पच्चीस ले रहा है टी से। तो ये क्या आ गया इनका? ये इनका आ गया सेक्रीफाइस, are का सेक्रीफाइस और टी का सेक्रीफाइस। तो आपको पता ही है, नया रेशो यदि आपको निकालना हो, न्यू रेशो निकालना हो, तो न्यू रेशो का क्या फॉर्मूला होता है? ओल्ड रेशो माइनस में सेक्रीफाइस रेशो। तो ओल्ड में से सेक्रीफाइस आप माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा? New ratio. चलिए मैं आर के लिए देखता हूँ, आर का नया रेशो क्या बनेगा? आर का ओल्ड रेशो है तीन बटा पाँच और आर, आर का सेक्रीफाइस कितना है? थ्री बाय ट्वेंटी। तो एलसीएम कितना आ गया? ट्वेंटी। तो पाँच चौके बीस, चार तीन बारह, माइनस में बीस एकम बीस, तीन, तो ये आ गया मेरे पास बारह में से तीन के नौ बटा बीस। ठीक है जी। चलिए टी के लिए निकालते हैं। अब टी का हिस्सा कैसे निकलेगा? सेम तरीके से ओल्ड माइनस में सेक्रीफाइस। टी का नया रेशो क्या बनेगा? टी का ओल्ड है दो बटे पाँच, सेक्रीफाइस है दो बटा पच्चीस, सेक्रीफाइस कितना है? दो बटा पच्चीस। एलसीएम कितना आ जाएगा? पच्चीस। लीजिए पच्चीस एलसीएम ले लेते हैं, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच दूनी दस, पच्चीस एकम पच्चीस, दो आठ बटा पच्चीस। अब हमारे पास आर और टी का नया रेशो आ गया और इनका एम का नया रेशो दे ही रखा तीन बटे बीस जमा दो बटा पच्चीस, तो इसको जोड़ लीजिए तीन बटा बीस जमा दो बटा पच्चीस। एलसीएम कितना आ जाएगा, पाँच चौके बीस, पाँच पाँच पच्चीस, तो पाँच चौके बीस और बीस पंजे सौ, सौ एलसीएम आ गया। सौ से इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ गया तीन बटा बीस, तो बीस पंजे सौ, पाँच तीन पंद्रह जमा पच्चीस चौके सौ, चार दूनी आठ, तेईस बटा सौ, तेईस बटा सौ। चेक करिए तेईस कहाँ दिया है लास्ट में, तेईस यहाँ दिया गया है, तेईस कहाँ दिया गया है, यहाँ दिया गया है। तो ऑप्शन बी ही हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, क्योंकि बाकी में तो तेईस दिया ही नहीं ना, तो तेईस यहीं दिया गया तो ऑप्शन बी हो जाएगा। बाकी निकालना चाहे तो आप निकाल सकते हैं, इसको भी शो कर लीजिए, पाँच से गुना पाँच से भाग, इसको भी शो कर लीजिए, चार से गुना चार से भाग, तो ये जाएगा पैंतालीस, ये जाएगा बत्तीस, तो पैंतालीस बत्तीस और तेईस। डायरेक्ट भी देख सकते थे, जो सेक्रीफाइस आया पहले आप एम का ही हिस्सा चेक कर लेते, एम का हिस्सा तेईस आ रहा था और कहीं है नहीं, तो यही हमारा क्या हो जाएगा नया रेशियो। चलिए इसको दोबारा जरूर देखिएगा, थोड़ा सा स्पेस कम है ना, इसलिए मैं क्वेश्चन को जो ना यहाँ क्लियरली दिखा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं जब भी कर रहा हूँ तो आपको ये बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, तो आप प्लीज़ एक बार रिवाइंड करके देखिएगा यदि आपको समझ में नहीं आए तो। Question number twenty three, question number twenty three क्या कहता है, एम और एन पार्टनर है, कौन पार्टनर है, एम और एन पार्टनर है। चलिए अगर एम और एन पार्टनर है, तीन दो में लाभ हानि बांटते हैं, आर को एडमिट कर रहे हैं एक बटे चार हिस्से के लिए, तो new profit sharing ratio M और एन का दिया गया टू is to one. देखिए अब तक हम टोटल दो केस कर चुके थे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के केस में। पहला, जब नया रेशियो गिवन है किसका, नए पार्टनर का, लेकिन ये ना बताया गया कि वो अपना हिस्सा किससे कितना लेता है, तो हम लेट मेथड से क्वेश्चन को सोल्व कर रहे थे, राइट। दूसरा केस हमने क्या किया कि ये दिया गया है कि नए पार्टनर कितने हिस्से के लिए आएगा, उसका कोई हिस्सा नहीं दिया, लेकिन ये बता दिया कि वो ओल्ड पार्टनर से अपना कितना कितना हिस्सा ले रहा है। ये दूसरा केस था। अब हम कर रहे हैं तीसरा केस कि नए पार्टनर का शेयर भी गिवन है और पुराने पार्टनर्स का फ्यूचर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी गिवन है, फ्यूचर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो इसको भी हम किससे कर लेंगे, लेट मेथड से कर लेंगे। टोटल प्रॉफिट कितना है आपके पास, एक, आर का शेयर कितना है एक बटे चार, रिमेनिंग प्रॉफिट कितना बचा तीन बटे चार। तो इस तीन बटे चार को एम और एन दो अनुपात एक में ले लेते हैं, तो तीन बटे चार गुना दो बटा तीन, ये आ जाएगा कितना दो बटा चार, तीन बटे चार गुना एक बटा तीन, ये कितना आ जाएगा एक बटा चार, और नए पार्टनर का हिस्सा कितना है एक बटे चार, तो दो एक एक, नया रेशो कितना आ गया दो एक एक, ठीक है। तो इनका दो एक एक नया रेशो आ गया, ओल्ड रेशो कितना है तीन दो, तो तीन अनुपात दो और दो अनुपात एक अनुपात एक, इससे हम क्या निकाल लेंगे, sacrificing ratio of M N N, तो ओल्ड रेशो माइनस में न्यू रेशो क्या आ जाएगा सेक्रीफाइस। ये टोटल कितना बनता है पाँच, ये टोटल कितना बनता है चार, बेस बराबर करें चार से गुना करें पाँच से गुना करें तो ये आ जाएगा बारह अनुपात आठ Is equal to twenty, और ये आ जाएगा दस अनुपात पाँच अनुपात पाँच is equal to twenty. तो दस बीस में से पहले बारह लेता था एम, आज दस लेगा तो दो बटा बीस क्या कर रहा है ये सेक्रीफाइस। ये पहले आठ लेता था, आज पाँच लेगा तो ये क्या करेगा तीन बटा बीस सेक्रीफाइस। तो दो अनुपात तीन हमारा क्या आ जाएगा सेक्रीफाइसिंग रेशो। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। समझ गए कैसे करना है? हाँ जी सर समझ गए। चलिए अगर आप समझ गए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, अदरवाइज इसको एक बार रिवाइंड करके जरूर देख लें कि मैं कैसे ये कैलकुलेशंस कर रहा हूँ। Question number twenty four, question number twenty four क्या है? एक्स एंड वाई दो अनुपात एक में लाभानी बांटते हैं। जेड को हमने फर्म में शामिल किया, एक्स सरेंडर करता है one fourth of his share, Y surrender करता है one fifth of his share, और न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपको निकालना है। तो अब की बार आपको क्या दे दिया, एक्स का सरेंडर और वाई का सरेंडर, सेक्रीफाइसिंग दे दिया। ठीक है, तो ओल्ड रेशियो में से क्या कर दें, सेक्रीफाइसिंग माइनस कर दें तो क्या बच जाएगा, न्यू रेशियो बच जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्स का न्यू रेशियो, एक्स का ओल्ड रेशियो कितना है दो बटा तीन माइनस एक्स का सरेंडर कितना है दो बटे तीन का एक बटा चार, तो ये कितना आ जाएगा दो बटा तीन माइनस में दो बटा बारह, तो बारह आ गया तो बारह एलसीएम ले लेते हैं, तीन चौके बारह, चार दूनी आठ, बारह कम बारह दो, ये आ गया छः बटे बारह। ठीक है जी, छः बटे बारह आ गया। चलो आगे चलते हैं वाई के लिए। वाई का ओल्ड रेशो कितना है एक बटा तीन माइनस में सेक्रीफाइस कितना है एक बटे तीन का एक बटा पाँच, तो ये एलसीएम कितना आ जाएगा, ये आ गया पंद्रह एलसीएम, तो पाँच माइनस में एक चार बटे पंद्रह, ये आ गया चार बटे पंद्रह। चलिए तो तीन दो बटे बारह तो दे रहा है एक्स और एक बटे पंद्रह दे रहा है वाई, तो दो बटे बारह प्लस एक बटे पंद्रह ये किसका रेशियो है, एक्स का, सॉरी जेड का, क्योंकि जेड नया पार्टनर है तो जोड़िए इसको। बारह और पंद्रह का एलसीएम कितना होता है, बारह और पंद्रह का यदि हम एलसीएम लें तो ये आ जाएगा तीन चौके बारह, तीन पंचे पंद्रह, पाँच चौके बीस, तिया साठ, साठ कॉमन है तो बारह पंचे साठ, दिखाई नहीं दे रहा, लीजिए अब दिखाई दे रहा है, ओके। बारह पंजे साठ, पाँच दूनी दस, पंद्रह चौके साठ, चार एकम चार, चौदह बटे साठ, तो चौदह बटे साठ ये ले रहा है। ठीक है, इसको भी साठ कर लें, हाँ जी कर लो, पाँच बटे पाँच, इसको भी साठ कर लें, हाँ जी कर लो, चार बटे चार, तो ये आ गया तीस अनुपात सोलह अनुपात चौदह। क्या इसको काट सकते हैं, दो से काट सकते हैं सर, पंद्रह आठ और सात। तो पंद्रह, आठ और सात किसमें है? ऑप्शन सी में। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट आंसर। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ क्या कहता है? X Y were partners in a firm sharing ratio seven is to three, सात अनुपात तीन में एक्स और वाई प्रॉफिट शेयरिंग रेशो करते हैं। जेड को एडमिट किया गया एक बटे पाँच हिस्से के लिए और in the profits which he took 75% from X and remaining from remaining from Y. तो इसको आप ऐसे लिख लिख लें, जेड को एक बटे पाँच हिस्से के लिए शामिल किया गया जिसमें वो एक्स से लेता है 75% और वाई से लेता है रिमेनिंग यानी कि 25%। तो एक बटे पाँच का 75% का मतलब कितना होता है? थ्री बाय फोर्थ, और एक बटे पाँच का बाकी रिमेनिंग कितना बचता है? एक बटा चार। तो तीन बटा बीस, थ्री बाय ट्वेंटी किससे ले रहा है? एक्स से ले रहा है। और वन बाय ट्वेंटी किससे ले रहा है? वाई से ले रहा है। तो ये क्या हो गया इनका? Sacrificing ratio of X and Y three is to one, three is to one में क्या कर रहे हैं ये? सेक्रीफाइस कर रहे हैं, है ना? इजी क्वेश्चन। चलिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा इसमें? Correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कहता है हमें? भारती और आस्था, कौन कौन है? भारती और आस्था पार्टनर हैं, दो तीन दो में लाभ हानि बांटते हुए उन्होंने दिनकर को एडमिट किया एक बटे पांच हिस्से के लिए। Future profit of the firm will he got equally from Bharti and Asha. भाई एक बटे पांच हिस्से के लिए फ्यूचर प्रॉफिट में इसको शामिल किया गया दिनकर को, और जो दिनकर अपना हिस्सा लेगा वो क्या लेगा? इक्वली लेगा। किससे? भारती और आस्था से। अगर वो इक्वली लेगा तो इक्वली तो क्या हो गया इनका? Sacrifice ratio one is to one. अब निकाल लीजिए सेक्रीफाइस शेयर, तो एक बटे पाँच का इक्वली कर दीजिए एक बटा दो, यानी एक बटा दस ईच। क्या करेंगे? सेक्रीफाइस करेंगे। हमें निकालना क्या है? न्यू रेशो निकालना है। तो भारती का नया रेशो क्या होगा? ओल्ड रेशो माइनस में सेक्रीफाइस शेयर। तो ओल्ड रेशो कितना है? तीन बटे पाँच, सेक्रीफाइस शेयर कितना है? एक बटा दस। बेस बराबर करें तो ये हो जाएगा छः बटा दस, दो से ऊपर गुना करा दें, दो से नीचे भाग करा दें, तो पाँच बटा दस, इसका पाँच बटे दस आ गया भारती का, ठीक है, पाँच बटे दस। और हमारे पास दिनकर का शेयर कितना दिया है? दो बटा दस, तो पाँच और दो सात, बीच में कितना बचा? तीन बटा दस। तीन बटा दस किसका हिस्सा आ जाएगा? आस्था का। तो पाँच अनुपात तीन अनुपात दो, ये हमारा क्या आ जाएगा? इसका नया रेशो आ जाएगा। सर कैसे किया? भैया कुछ नहीं किया मैंने, भारती का हिस्सा निकाल लिया, दिनकर का दे रखा था, तो टोटल बेस था दस, दस में से मैंने भारती का हिस्सा पाँच माइनस कर दिया और दिनकर का हिस्सा दो माइनस कर दिया, तो पाँच और दो सात माइनस करने के बाद बच्चे कितने हिस्से? तीन हिस्से दस में से, वो किसके हैं? वो है हमारे आस्था के, तो वो हमने आस्था को दे दिए। तो रेशो कितना आ गया? पाँच अनुपात तीन अनुपात दो। ये आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इतने सारे क्वेश्चन पीछे कराए हैं, उनमें से आप मेथड लगाइए और कैलकुलेशन करिए। ऊपर ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन जो था हमारा, तो सॉरी ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन जो था वो ऐसा ही तो था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या कहता है, अमित एंड बीना पार्टनर है, तीन अनुपात एक में चमन एडमिट किया गया है एक बटा छह हिस्से के लिए, और चमन एक्वायर करेगा two fifth of his share from Amit. वो अपने हिस्से का दो बटा पांच अमित से लेगा। अगर दो बटा पांच वो अमित से ले रहा है तो बाकी हिस्सा किससे लेगा? कुछ लिखा नहीं है तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि बाकी हिस्सा नहीं मिलेगा, मिलेगा ना। तो टोटल हिस्से कितने हैं, पांच, पांच में से दो अगर वो अमित से ले रहा है तो तीन बटे पांच वो किससे लेगा, बीना से लेगा। किससे लेगा, बीना से लेगा। सेम क्वेश्चन हो गया ऊपर वाला। कैसे सर? देखिए चमन का हिस्सा कितना है, एक बटा छः। कैसे कैसे ले रहा है, वो अमित से ले रहा है अपने हिस्से का दो बटा पाँच, और अपने हिस्से का जो रिमेनिंग है दो बटे पाँच, यानी पाँच में से दो गए तीन बटे पाँच, वो किससे ले रहा है, बीना से। तो इसका मतलब, इसका मतलब ये आ गया कि दो बटे पाँच का मतलब है दो बटा तीस हिस्सा तो लेगा वो किससे, अमित से। किससे लेगा, अमित से। और तीन बटा तीस हिस्सा किससे लेगा वो, बीना से। ठीक है, तो ये इनका क्या आ गया, सेक्रीफाइस। तो हमें पूछा क्या गया, how much share did Chaman acquired from Beena. Beena से कितना लेगा, तीन बटा तीस लेगा। कितना लेगा, थ्री बाय थर्टी। इसको काट दें वन टेन, तो वन टेन शेयर वो किससे ले रहा है, बीना से ले रहा है। तो एक बटा दस हमारा क्या हो जाएगा इसमें, आंसर ऑप्शन डी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या कहता है, एक्स वाई पार्टनर है, पांच तीन में लाभानी बांटते हैं, जेड को as a new partner admit किया, जेड लाएगा सत्तर हजार रुपये कैश एंड तिरतालीस हजार against the premium for goodwill. New profit sharing ratio between X Y Z है seven is to five is to four. Sacrificing ratio of X Y निकालिए। देखिए अब इसका कोई फर्क पड़ रहा है हमारे पे, जेड चाहे कुछ भी लेकर आए नहीं, लेकिन ना हमारे पास तो ओल्ड रेशो दिया है, हमारे पास न्यू रेशो दिया है। तो एक्स ओल्ड रेशो में से क्या करेंगे, न्यू रेशो माइनस करेंगे, तो एक्स और वाई का क्या आ जाएगा, सेक्रीफाइस। तो एक्स का सेक्रीफाइस क्या बनता है, पाँच बटा आठ माइनस में सात और पाँच बारह और चार सोलह, तो सात बटा सोलह। एलसीएम कितना आ गया, सोलह, आठ दूनी सोलह, दस माइनस में सात यानी कि तीन बटा सोलह। और वाई का सेक्रीफाइस क्या हो जाएगा, तीन बटे आठ माइनस में पाँच बटे सोलह, सोलह एलसीएम, आठ दूनी सोलह, छः माइनस में पाँच is equal to one by sixteen, यानी थ्री is to one में क्या कर रहे हैं, सेक्रीफाइस करें। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके लिए। होप सो कि आपको समझ में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में लिखा है ए बी पार्टनर है, तीन दो में लाभानी बांटते हैं, सी और डी को एडमिट किया, दो पार्टनर एडमिट हो रहे हैं। ए सेक्रीफाइस करेगा one fourth of his share in favour of C, B sacrifice करेगा fifty percent of his share in favour of D. बड़ा सीधा क्वेश्चन हो गया भाई, हमें नया रेशियो निकालना है ना ए बी सी डी का, तो लो ए बी सी डी, हमारे पास सी और डी का तो रेशियो सीधा सीधा आ जाएगा ना, एक बटा चार दे रहा है कौन, ए अपने हिस्से का, तो उसका हिस्सा कितना, तीन बटे पाँच गुना एक बटे चार। डी को कौन दे रहा है, बी दे रहा है अपने हिस्से का, तो डी का हिस्सा कितना आ जाएगा, दो बटे पाँच, यानी कि बी के हिस्से का फिफ्टी परसेंट यानी एक बटा दो। चलिए ये तो आ गया थ्री बाय ट्वेंटी, ये आ गया two by ten. Two by ten को बराबर करें टू बाय टू करके, तो ये आ जाएगा four by twenty, three by twenty, four by twenty. Check कर ले थ्री बाय और फोर बाय किसमें है, इसमें है नौ और चार तेरह, चौदह पंद्रह सोलह और चार बीस, तीन बटा बीस, चार बटा बीस, तो इसी में है और किसी में है भी नहीं, देख लीजिए नहीं है ना, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी आप चाहें तो ए के लिए निकाल कर देख लें, ए का ओल्ड रेशियो कितना है तीन बटे पाँच, सेक्रीफाइस कितना कर रहा है तीन बटे बीस, एलसीएम ले ले चार बटे चार करके बारह में से तीन गए नौ बटे बीस, तो नौ बटे बीस, तीन बटे बीस, चार बटे बीस, बाकी जो बच जाएगा वो किसका बच जाएगा, बी का, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। होप सो कि आप ये समझ पा रहे हैं, ये प्रेजेंस ऑफ माइंड को आप यूज करके अपने क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि पूरा क्वेश्चन आपको सोल्व करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि भाई अप्रोप्रिएट आंसर कहाँ पर एडजस्ट करेगा। ये क्वेश्चन बहुत आसान है, आप इस पूरी वीडियो को एक बार दोबारा रिवाइंड करके जरूर देखें ताकि आपको ये पता लगे कि how to calculate new ratio, sacrifice ratio और गेनिंग रेशियो। क्वेश्चन नंबर थर्टी, और आज का हमारा ये आखिरी क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, और बाकी के क्वेश्चन हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी के साथ एक थर्टी वन भी देख लेते हैं। थर्टी वन तक हम आज लास्ट कर लेते हैं। इस पेज पर हमारे दो ही क्वेश्चन बचे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन फिर हम अपनी नेक्स्ट क्लास से कंटिन्यू करेंगे। तो आज का लास्ट क्वेश्चन कौन सा है, थर्टी वन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी है सबसे पहले, ए बी सी रेशो में लाभ हानि बांटते हैं, कितना रेशो है, एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा छः, तो इसको बेस बराबर कर लूँ तो कितना आ जाएगा, three is to two is to one, ठीक है, तीन दो एक। डी को एडमिट किया एक बटे छः हिस्से के लिए, C would retain his original share. अब हमें दो चीज़ों, दो लोगों का हिस्सा यहाँ पर फिक्स कर दिया, किन किन का, सी का और डी का। तो लेट टोटल प्रॉफिट वन, सी का शेयर कितना है, सी का शेयर था हमारे पास एक बटा छः और डी का शेयर कितना है उसका भी एक बटा छः, तो रिमेनिंग प्रॉफिट कितना बच जाएगा, चार बटा छः। तो चार बटे छः हिस्से को अब कौन कौन बांटेगा, ए और बी बांटेंगे। ए और बी का रेशियो कितना है, तीन अनुपात दो, ठीक है, तो तीन पदों में बांट दीजिए, बांटें जरा, चार बटे छः गुना तीन बटे पाँच, चार बटे छः गुना दो बटे पाँच, इन दोनों में बटेगा तो ये आ जाएगा कितना, बारह बटे तीस, ये आ जाएगा कितना, आठ बटे तीस, और इनका निकाल लीजिए पाँच से गुणा कराकर, तो ये पाँच बटा तीस और ये पाँच बटा तीस, तो कितना आ गया मेरे पास, thirty is to eight is to five is to five. तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सर जी, आठ पाँच पाँच तो इसमें है, बारह नहीं है, बारह, अरे भैया गलती से क्या कर दिया हमने, ये था चार तीन बारह बटे तीस, तो बारह बटे तीस में बारह लिखना था ना मैं यहाँ, यहाँ इसको बारह कर लीजिए, क्या कर लेंगे ट्वेल्व, ठीक है, इसको ट्वेल्व कर लीजिए, इसे कर देता हूँ ट्वेल्व, तो बारह आठ पाँच पाँच, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पेंसिल भी कह रही है बस करो, चलो कोई नहीं, एक क्वेश्चन और बचा इसको भी कर लेते हैं। वी के, एम के और पी के तीन दो एक में लाभानी बांटते हैं और एस पी को एक बटे छः हिस्से के लिए शामिल किया, V K would retain his original share. ये तो बिल्कुल सेम क्वेश्चन हो गया ना। तो होप सो कि आप इसका आंसर जो है ना सोल्व करके मुझे मैसेज जरूर करेंगे, और मैं इसका आपको आंसर बता देता हूँ क्या आएगा। आप इसके आंसर को जो है ना कैलकुलेट करके टैली जरूर कर लीजिएगा। इसका आंसर हमारे पास जो रहने वाला है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का, वो ऑप्शन डी रहेगा, राइट, ऑप्शन डी। तो आप चेक कर लीजिए कि ऑप्शन डी आपका आंसर इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा, बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर थर्टी के जैसा है। तो आज की क्लास को यहीं रोकते हैं, कल हम लोग डिस्कस करेंगे थर्टी वन क्वेश्चन ऑनवर्ड, यानी थर्टी टू से स्टार्ट कर देंगे और नियर अबाउट थर्टी क्वेश्चन कल की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए कल इतना ही, थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं कल अगले नेक्स्ट तीस क्वेश्चंस के साथ। और यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट जो वीडियो हम डालते हैं उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Bye bye, take care, have a good day.